हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी? चलिए आज हम आपको बताएंगे लक्ष्मी पूजन किस विधि से करना चाहिए। पूजन आरंभ करने से पहले लक्ष्मी पान या लक्ष्मी गणेश की प्रतिमाएं, पूजा की चौकी या पटा, पूजन सामग्री, गोल सुपारी, कांच कलश, नारियल, नवेद, फूल, पान का पत्ता, अशोक या आम के पत्ते या एक या पाँच रुपए का सिक्का, हल्दी की गांठ, लाल वस्त्र, दिए, अखंड दीप, खील, बताशे, पंचामृत, तेल व घी की उपलब्धता सुनिश्चित कर लें। एक कलश व दिया, दिया अलग रखें। कलश में जल भरकर एक चम्मच रखें, एक प्लेट या आचमन रखें। पूजा की थाली में कुमकुम, मेहंदी, पिसी हल्दी, सच्छत, अक्षत, मौली, धूप, केसर, चंदन, अष्टगंध, इत्र, सीसी, कपूर, साबुत गोल व लंबी सुपारी, हल्दी की गांठ, गुड़ व चांदी का सिक्का रखें। सबसे पहले दीवार पर पाना लगाएं, उसके नीचे पटा व चौकी रखें। चौकी के सामने थोड़ा सा स्थान छोड़ते हुए आसन बिछाकर बैठें। चौकी पर अष्टगंध के अष्टदल कमल बनाएं, उस पर पीला और लाल वस्त्र बिछा। चौकी के ठीक बीच में जहां अष्टदल कमल का केंद्र होगा, उसके ऊपर बिछे कपड़े पर एक सिक्का व हल्दी की गांठ रखें। यह मुद्रा पूजन पश्चात तिजोरी व कोष संभाल कर रखनी चाहती है। इसे कभी खर्च नहीं किया जाता है। यह कोष लक्ष्मी के रहने व बढ़ते रहने का प्रतीक है। अगर लक्ष्मी गणेश जी की प्रतिमाएं रखते हैं तो इस सिक्के के पीछे उन्हें विराजित करें। उपासक सिक्के की दाईं तरफ कमल दल के ऊपर एक गोल सुपारी रखें। उपासक अपने दाएं हाथ की तरह भूमि पर थोड़े अक्षत रखकर अखंड दीप रखें। इसमें तिल व मूंगफली का तेल डालकर रखें। दी हल्दी कुमकुम से पूजा करें। हल्दी कुमकुम चंदन मिश्रित पुष्प समर्पित करें। उपासक अपने बाएं हाथ की तरफ भूमि पर थोड़ा अक्षत रखकर कांच कलश पानी भरकर उसमें एक सुपारी और सिक्का डालकर पांच अशोक या आम के पत्ते सजाते हुए उस पर नारियल रखें। नारियल का मुख्य भाग उपासक की ओर और पूंछ भगा कलश पर मौली बांधें। रौली के स्वात्विक बनाएं व नारियल पर सिक्का रखकर पूजा करें। हल्दी कुमकुम अष्टगंध पुष्प में लगाकर पुष्प अर्पित करें। कलश डालें। सिक्के व सुपारी के बाद पीले वस्त्र में बांधकर साल भर रखा जाता है। पिछले वर्ष यही सुपारी का साल विसर्जित कर सकते हैं और सिक्के को धोकर किसी कन्या को दें। कलश के पास फूल बत्ती का दीप प्रज्वलित करके गणेश, लक्ष्मी और सरस्वती जी को आमंत्रित कर पुष्प समर्पित करें। शुद्धि की भावना करते हुए पुष्प में अपने ऊपर जल छिड़कें। फिर सारी पूजन उपासना सामग्री जल में छींटें। लक्ष्मी जी के पानी के दस सेकंड स्थान पर निहारें। वही स्वरूप आपको पूजा स्थान पर साक्षात विराजमान है, ऐसा दृढ़ विश्वास कर हाथ जोड़कर लक्ष्मी जी का ध्यान करें।
आचमन में हाथ तीन बार जल लेकर लक्ष्मी जी को अभिषेक की भावना से भूमि पर छोड़ें। इसके बाद पुष्प से ही जल छिड़काव स्नान कराएँ, फिर पंचामृत स्नान कराएँ। वस्त्र के प्रतीक स्वरूप कलावा को लेकर लक्ष्मी गणेश जी को समर्पित अर्पित करें। पानी के दोनों तरफ मेहंदी की मदद से पहनाएँ। इसके बाद आभूषण अर्पित करें। घर का घर के आभूषण रख सकते हैं या हल्दी व पीले के चावलों को आभूषण की भावना करते हुए चढ़ा सकते हैं। अष्टगंध समर्पित करें। साथ ही रोली, कुमकुम, सच्छत आदि को क्रमशः गणेश, लक्ष्मी, सरस्वती जी की पूजा करें। तत्पश्चात पुष्प में हल्दी, कुमकुम, रोली, मेहंदी, चावल लगाकर लक्ष्मी जी के चरणों में पूजा करें। अष्टगंध में हल्का पानी मिलाकर लक्ष्मी जी के चारों हाथों पर लगाएँ, फिर आचमन से जल छोड़ें। पुष्प माला फूल अर्पित करें। गणेश जी को पीला, लक्ष्मी जी को लाल और सरस्वती जी को श्वेत। धूप जलाएँ। जलती हुई धूप में लक्ष्मी जी की तरफ रखते हुए हाथ उनकी तरफ आरती के तरह दें। ध्यान रखें धूप का धुआँ नहीं होना चाहिए। जलती धूप बुझा दें और धुएँ का सुगंध फैलने दें। एक ही घी दीपक से इसी तरह देवी और आरती की तरह दें। धूप और दीपक को एक तरफ रखें। घंटी बजाकर नैवेद्य, फल, मिठाई, खीले, बतासे को आदि समर्पित करें। एक पान के पत्ते पर इलायची रखकर उसका बीड़ा बनाकर लौंग से बंद करके लक्ष्मी जी को समर्पित करें। सिक्का पुष्प चढ़ाएँ। इसे पूजा के बाद घर की कन्या और गृहिणी के आंचल में डाल दें। गृहिणी इसे संभाल कर रखें। आरती की थाली में पाँच या ग्यारह घी के दीपक जलाएँ। साथ ही पंद्रह या तेईस दिए पहले प्रज्वलित करके रखें। आरती में ग्यारह दीपक में से एक भगवान के पास, दूसरा रसोई, तीसरा तुलसी, चौथा ड्राइंग रूम, दो मुख्य द्वार पर, चार घर के कोनों पर और किसी परिचित के परिचित के घर में दीप दान करें, आरती करें।